AMAR SINGH CHAMKILA 80 से 90 के दशक का वो चमकता Punjab का सितारा जिसने Punjab के उस समय के सबसे ज्यादा रिकॉर्ड सेल्स अपने नाम कर रखे थे। चमकीला को भारत का जिम मॉरिसन अगर कहा जाए तो सरप्राइज होने की कोई बात नहीं होगी, क्योंकि जहां जिम मॉरिसन ने भी अपने 27 साल के छोटे से कैरियर में पूरे अमेरिका को अपना दीवाना बनाया था, वहीं AMAR SINGH CHAMKILA 27 साल की उम्र में भी अपने ही तड़कते भड़कते अश्लील गानों से पूरे Punjab पे अपना जादू चलाया हुआ था। इस लेजेंडरी कलाकार की बायोपिक लेके आए हैं रॉक स्टार की फेमस डुओ imtiaz ali और जिसे अपने संगीत से सजाया है one and only A R rahman ने। वैसे अगर बात कहूं चमकीला फिल्म की तो Diljit Dosanjh ने फिल्म में AMAR SINGH CHAMKILA के किरदार को पूरा घोल के पी गए। मैंने फिल्म देखने के बाद चमकीला के कुछ ओल्ड वीडियोस भी देखे और सच कहूं दिलजीत ने चमकीला के हाव भाव से लेकर उसके अखाड़े के प्रोग्राम्स की हूबहू पूरी जिंदगी उतार के रख दी। AMAR SINGH CHAMKILA जो 80 के दशक का Punjabi म्यूजिक इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम था, ये पूरी फिल्म उसी कहानी पे बेस्ड है। चमकीले के शुरुआती संघर्ष से लेकर उसका पहला ब्रेक और अमरजोत से मिलना और उन दोनों की Punjab की सबसे फेमस जोड़ी में बनने से लेकर उसकी मौत तक की पूरी घटनाओं की कहानी है चमकीला। चमकीले की दूसरी वाइफ अमरजोत का किरदार निभाया है Parineeti Chopra ने, जिन्होंने सच में अपनी परफॉर्मेंस से पूरा न्याय किया है। दिलजीत का हर एक फ्रेम आपको चमकीला की याद दिलाएगा। दिलजीत कहीं से भी अपने सुपरस्टार वाली छवि में लगे ही नहीं है पूरी फिल्म में। फिल्म का डायरेक्शन बहुत कमाल का है। imtiaz ali उन डायरेक्टर्स में से एक हैं जिन्होंने हर बार पर्दे पर प्यार और खुद की तलाश को बड़े अच्छे से फिल्माया है। वो हमेशा एक ऐसी फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं जो दिल की बात करती है और सीधे दिलों में उतरती है। इस बार AMAR SINGH CHAMKILA के जरिए उन्होंने एक ही अलग राह चुनी। यह बायोपिक आपको खुद के अंदर झांकने में मजबूर करती है। फिल्म देखते हुए मन में कई सवाल उठते हैं। imtiaz ali की ऑलमोस्ट सभी फिल्मों में मुख्य किरदार अक्सर वो होता है जो समाज की आम सोच से बिल्कुल अलग सोचता है। काफी हद तक चमकीला भी वैसा ही है। ये पूरी फिल्म Diljit Dosanjh की है। वो एक बेहतरीन सिंगर तो है ही, फिल्म में उन्होंने अपने एक्टिंग कैरियर का अब तक का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है, जबकि Parineeti Chopra ने भी फिल्म में दिलजीत की गायकी की बराबरी की है, लेकिन कई बार स्क्रीन शेयरिंग में दिलजीत के सामने वो फीकी पड़ जाती है। एक अच्छी फिल्म में सिर्फ तीन चीजें होती हैं, ठीक ठाक प्लॉट, कहानी से कनेक्ट और मजबूती से संभालने वाले किरदार। इसके लिए मैं imtiaz ali को फुल मार्क्स दूंगा। एक दो जगह पे आपको इस बार मोहित चौहान भी एक कैरेक्टर प्ले करते हुए दिखाई देंगे, अगर नोटिस कर सकते हैं तो जरूर करिएगा। मेरे सबसे प्यारे फेवरेट सिंगर मोहित चौहान के इस डेब्यू को, और इस फिल्म के एक गाने में उन्होंने भी अपनी आवाज दी है। ए ar rahman का संगीत Punjab के 80 के दशक को पूरी तरह से महसूस होता हुआ गुजरता है और Diljit Dosanjh की ऊंची तान से पूरी फिल्म अपने पकड़ बना के रखती है। इस फिल्म को पूरी तरह आप फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो, जिसे 80 के दशक में अपने अश्लील और भड़कते गानों से प्रसिद्ध हुए सितारे अमर सिंह चमकीले की बायोपिक को उतनी ही सफाई से बनाया गया है। दोस्तों आपको कैसा लगा ये रिव्यू प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की हर एक जानकारी आप पे पहुंचे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram और Facebook का लिंक है दोस्तों, प्लीज उसे फॉलो कर लीजिएगा। मिलूंगा आपको जल्द अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ The AK Show में। धन्यवाद।